हेलो दोस्तों, मैं हूं मोनिका, Monika'sWorld में आपका स्वागत है। दोस्तों, socielmedia एक ऐसा नाम जिससे आज हर कोई वाकिफ़ है। Social media, WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, ये सभी ऐसी चीज़ें हैं जो कुछ समय पहले तक लोग नहीं जानते थे, लेकिन आज ये हमारी ज़िंदगी का अहम हिस्सा बनते जा रहे हैं। आज whatsapp, facebook, instagram के साथ हम पूरी दुनिया से जुड़ सकते हैं। ये एक ऐसा माध्यम है जिससे पूरी दुनिया, हम कह सकते हैं कि बहुत छोटी हो गई है, क्योंकि इनके माध्यम से हम अपनी बात पूरी दुनिया के सामने रख सकते हैं, पूरी दुनिया तक पहुंचा सकते हैं। आज हर छोटे से छोटे गांव तक facebook, whatsapp, ट्विटर ये सभी पहुंचे हैं। कुछ समय पहले तक मोबाइल इतने ज़्यादा एडवांस नहीं होते थे कि हर कोई इन सब चीज़ों को यूज़ कर पाए, लेकिन आज के समय में हर व्यक्ति, चाहे वो किसी छोटे से गांव का ही क्यों ना हो, लेकिन वो facebook यूज़ करता है, whatsapp यूज़ करता है, instagram यूज़ करता है। निश्चित रूप से इन सब चीज़ों ने बहुत फ़ायदा पहुंचाया है और बहुत लाभ हमें मिला है। लेकिन इस सोशल मीडिया के sideeffect भी हैं, इसके नकारात्मक प्रभाव भी हैं। क्या आपने कभी सोचा है? बहुत सारे आर्टिकल आपने पढ़े होंगे, लेकिन आज आ, मैं आपके सामने उन पहलुओं को उजागर करना चाहूँगी जो इसके पहले शायद आपने नहीं सोचा होगा। दोस्तों, जो टेक्नोलॉजी होती है वो हमारे विकास के लिए होती है, प्रोग्रेस के लिए होती है, ग्रोथ के लिए होती है। लेकिन जब टेक्नोलॉजी के हम अधीन हो जाते हैं, कहने का मतलब है कि जब टेक्नोलॉजी का addiction हमें हो जाता है तो फिर हमारी ग्रोथ रुक जाती है। फिर उस टेक्नोलॉजी के साथ हम ग्रोथ नहीं कर पाते, बल्कि हम उसके आदी हो जाते हैं और वो आदी हो जाना हमारे जीवन पर बहुत ज़्यादा गहरा असर डालता है। सोशल मीडिया का भी हाल कुछ वैसा ही है, क्योंकि हम आ, सोशल मीडिया के आदी हो चुके हैं, एडिक्टेड हो चुके हैं। हम सोशल मीडिया के बिना शायद अब कल्पना भी नहीं कर सकते जीने की। आप कहेंगे कि इसमें गलत क्या है, सोशल मीडिया तो हर कोई यूज़ करता है, तो अगर मैं आ, सोशल मीडिया यूज़ करूँ तो गलत क्या है? बिल्कुल गलत नहीं है। आप सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, आ, बहुत अच्छी बात है। सोशल मीडिया यूज़ करना चाहिए, whatsapp, facebook, instagram यूज़ करना चाहिए। लेकिन क्या facebook और whatsapp का उपयोग आपके जीवन पर असर डालता है? क्या facebook का असर इतना ज़्यादा हो रहा है कि आप अपने बच्चों को समय नहीं दे पा रहे हैं? क्या इस सोशल मीडिया ने आपकी जो इंटरनल ग्रोथ है उसको रोक दिया है, क्योंकि आप समय ही नहीं दे पा रहे हैं? आपका चौबीस घंटे में से लगभग आठ से दस घंटा सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पर जा रहा है, तो ये बहुत गलत है।
सोशल मीडिया यानी कि facebook, whatsapp हमारी ज़िंदगी में इतना ज़्यादा अहमियत रखते हैं स्पेशली इस लॉकडाउन के समय में। कल्पना कीजिए कि यदि facebook नहीं होता, whatsapp नहीं होता, तो वो समय निकालना कितना मुश्किल होता। लेकिन facebook और whatsapp की वजह से, instagram की वजह से हमने वो समय बहुत आसानी से गुजारा, क्योंकि हम इनकी वजह से उन अपने दोस्तों तक पहुंच पाए जिन तक पहुंचना बहुत मुश्किल था। हम वीडियो कॉल के ज़रिए अपने उन रिश्तेदारों की हालचाल पूछ पाए जिन्हें हम मिल नहीं पा रहे थे। तो इस सोशल मीडिया ने हमारी दुनिया को बहुत छोटा कर दिया है, बहुत आसान बना दिया है। लेकिन आसानियों के साथ साथ हम उसके नकारात्मक असर को शायद नहीं देख पाते, क्योंकि हम इतना ज़्यादा समय आजकल facebook, whatsapp पे देने लगे हैं कि हमें खुद ये एहसास नहीं होता कि ये जो समय हम इसमें दे रहे हैं, यदि इस समय को हम कहीं और लगाएंगे तो इसका जो फल है वो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा मिलेगा। यदि हम चार घंटा facebook पर बिताते हैं तो ठीक है, हमें बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो मिलती है, कई अच्छे अच्छे आर्टिकल्स भी आपको पढ़ने को मिलेंगे, कई अच्छी जानकारियाँ भी मिलेंगी, लेकिन कई लोग इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ों में उलझे होते हैं। जैसे आ, मैंने अगर कोई पिक्चर डाली है तो उस पर मुझे कितने लाइक्स मिले हैं, उस पर मुझे किन किन लोगों ने कमेंट्स किए हैं। यदि मेरे किसी फ्रेंड ने कमेंट नहीं की है तो मैं पूरा समय ये सोचती रहूँगी कि उसने कमेंट क्यों नहीं की है। कई बार तो हम अपने दोस्तों को फ़ोन करके कहते हैं कि हमने ये फ़ोटो डाला है, उस पर आप लाइक करो, आपने वो फ़ोटो देखा है या नहीं देखा है, या हमने ये वीडियो अपलोड किया है कि आपने उसको नहीं देखा, आप उस पर कमेंट करो, आप उस पर लाइक करो। ये सब चीज़ें हम काउंट करते रहते हैं कि हमें इतनी लाइक I, और यदि किसी फ्रेंड ने किसी दूसरे की पोस्ट पर या किसी दूसरे के पिक्चर पर कमेंट कर दिया, हमारी पोस्ट पर नहीं किया, तो हम उसी उधेड़बुन में लगे रहते हैं कि हमारी फ़ोटो पर इतने कमेंट्स आई, उस फ्रेंड ने हमें कमेंट नहीं किया, किसी और को कर दिया। क्या ये सब चीज़ें इतनी ज़्यादा मायने रखती हैं? क्या facebook पर बहुत ज़्यादा लाइक आ जाने से आपकी ज़िंदगी में बहुत बदलाव आ जाएगा? या अगर लाइक कम आई तो क्या आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी? क्या आपकी ज़िंदगी की परेशानियां कम हो जाएंगी? दोस्तों, यहाँ इस बात को हमें समझना होगा कि ये एक वर्चुअल वर्ल्ड है, ये एक काल्पनिक दुनिया है जिसमें हम जी रहे हैं, और हमारी जो वास्तविक दुनिया है, जो हमारी रियल लाइफ है, वो बहुत अलग है और वही हमारा सच है। यदि हमें इस वर्चुअल वर्ल्ड में कुछ खुशियाँ मिलती हैं तो हम उसी को एंजॉय करने लगते हैं, उसी में जीने लगते हैं और धीरे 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 हमारी जो वास्तविक ज़िंदगी है उससे दूर होने लगते हैं।
हम दो चार पाँच घंटे अपने दिन के इस facebook में लगाते हैं, उस बीच में यदि हमारा बच्चा हमारे पास कोई परेशानी लेकर आता है या वो हमारे साथ कुछ समय खेलना चाहता है तो हम उसे कहीं और बिज़ी कर देते हैं या उसे हम आ, उसका वीडियो गेम दे देते हैं या एक और मोबाइल उसे पकड़ा देते हैं और कहते हैं कि तुम इसमें अपना गेम खेलो और हम अपनी दुनिया में लगे रहते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि आपके इस बिहेवियर का आपके बच्चे पर क्या असर पड़ रहा है? क्या आपने कभी सोचा है कि आप आपके हस्बैंड को या आप अपनी वाइफ को सिर्फ इस whatsapp और facebook की वजह से टाइम नहीं दे पा रहे हैं? सोचिए, अगर ये whatsapp या facebook आपकी ज़िंदगी में ना हो तो कितना फ़र्क पड़ जाएगा आपकी लाइफ में। ठीक है, आपको इन्फॉर्मेशन तो मिल जाएगी, आजकल चैनल्स, न्यूज़ चैनल्स हैं जो आपको सारा दिन अपडेट करते रहते हैं, एक छोटी सी छोटी खबर भी आप तक पहुंच जाती है। क्या ये मीडिया इतना ज़्यादा ज़रूरी हो गया है कि इसके बिना हम जीने की कल्पना नहीं कर सकते हैं? दोस्तों, मैं आपसे ये बिल्कुल नहीं कहूँगी कि आप whatsapp को चलाना बंद कर दीजिए, आप instagram को यूज़ मत कीजिए, आप facebook को बंद कर दीजिए। आप इनका उपयोग कीजिए, लेकिन इनका उतना ही उपयोग कीजिए जितना कि आपकी ज़िंदगी पर उसका असर नकारात्मक ना पड़े। उतना ही उपयोग कीजिए जिससे कि आपको अपने परिवार को समय देने का भी अवसर मिले और आप अपनी ग्रोथ करने के बारे में भी सोच पाएँ, अपनी वास्तविक ज़िंदगी को जी पाएँ, इस दुनिया से बाहर निकल कर भी जो सच है उसको देख पाएँ। तब जाकर ये जो टेक्नोलॉजी है ये हमारा फ़ायदा भी करेगी और हमारा ग्रोथ भी करेगी और साथ ही हम ज़िंदगी को सही मायनों में जी पाएंगे। दोस्तों, अगर मैं आपको अपना अनुभव बताऊं तो कुछ समय पहले तक मैं facebook यूज़ करती थी, लेकिन उसके बाद मैंने facebook यूज़ करना बिल्कुल बंद कर दिया। whatsapp मैं यूज़ करती हूँ, लेकिन बहुत लिमिटेड यूज़ करती हूँ, जितना ज़रूरी होता है उतना। बाकी whatsapp भी मैंने बहुत कम यूज़ करना शुरू किया और उसके बाद मैंने ये महसूस किया कि मैं आज बहुत ज़्यादा समय अपने बच्चों को दे पा रही हूँ, बहुत ज़्यादा समय अपने फैमिली वालों को दे पा रही हूँ, अपनी खुद की ग्रोथ के बारे में सोच पा रही हूँ, क्योंकि मेरे पास समय है। मैं अब कहीं उलझी हुई नहीं हूँ facebook की किसी पोस्ट पर जिसके डिस्कशन के साथ वो पूरा डिस्कशन पूरा दिन मेरे साथ चलता था, जिसकी नेगेटिविटी पूरा दिन मुझ पर असर डालती थी। तो मैं अब उन सब चीज़ों से दूर हो गई हूँ और मैं कुछ अच्छा सोच पाने के लिए समय निकाल पा रही हूँ।
हम अपने परिवार के साथ कहीं घूमने गए हैं, हम उन पलों को एंजॉय करने के बजाय आज ये करते हैं कि हम सबसे पहले तो पिक्चर लेते हैं, सेल्फी लेते हैं और हम उसे सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हैं। सबसे पहले अपडेट होना बहुत ज़रूरी है कि हम अपने परिवार के साथ यहाँ घूमने गए हैं। हमने अगर कोई छोटी सी चीज़ भी खाई है तो हम तुरंत उसको अपडेट करते हैं कि हमने आज ये किया है। ठीक है, ये गलत नहीं है, मैं इसे गलत नहीं कहूँगी, लेकिन ऐसा करने से कई लोगों के जीवन पर बहुत ज़्यादा असर पड़ रहा है। कुछ लोग कंपेयर करते हैं कि वो लोग तो वहाँ अपनी फैमिली के साथ घूमने गए हैं, लेकिन हम तो घूमने नहीं जा पा रहे हैं। तो वो तुलना जब करते हैं तो उनकी ज़िंदगी में नेगेटिविटी आने लगती है। कुछ लोग सिर्फ दिखावे के लिए ये सब करते हैं और कुछ उस दिखावे को सच समझकर अपनी ज़िंदगी में तूफ़ान लाने लगते हैं। हमने whatsapp पर अपने दोस्तों का एक ग्रुप बनाया है। बहुत अच्छा है कि हम इसके माध्यम से अपने सारे दोस्तों से मिल पाते हैं, उनसे बात कर पाते हैं। लेकिन धीरे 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 वो जो समय है वो बढ़ता जाता है। हम whatsapp में इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं कि हम घंटों उसमें बिताने लगते हैं और हम उन बातों को, उन चैटिंग को इतना ज़्यादा एंजॉय करने लगते हैं कि हम अपनी वास्तविक ज़िंदगी से दूर होते जाते हैं। हमें ये लगता है कि यही एक वर्ल्ड है, एक दुनिया है जो खुशियों का ख़जाना है, क्योंकि यहाँ पे सब हमारी मर्ज़ी का होता है, यहाँ पे कोई नेगेटिविटी नहीं है। लेकिन हमें अपने पड़ोसी की जानकारी नहीं है कि वो किसी तकलीफ़ में है। हमें अपने खुद के घर में आ, हमारे हस्बैंड या हमारी वाइफ के बारे में नहीं पता कि वो किसी तकलीफ़ में है, वो किसी परेशानी में है, क्योंकि हमारे पास वक्त नहीं है उनके साथ बैठकर बात करने का। क्या आपने कभी सोचा है कि इसका सबसे ज़्यादा असर किन पर हो रहा है? इसका सबसे ज़्यादा असर हो रहा है हमारे अपने बच्चों पर। हम बच्चों को समय नहीं दे पा रहे हैं। हमारे पास जो भी वक्त है, या तो हम अपने कामों में बिज़ी होते हैं और जब भी हमें फ्री टाइम मिलता है हम अपना मोबाइल उठाते हैं, facebook चेक करते हैं, whatsapp चेक करते हैं, instagram पर पोस्ट करते हैं। लेकिन बच्चों के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। वो अगर कोई बात हमसे शेयर करने के लिए आते हैं तो हम उन्हें दूर भगा देते हैं या फिर हम उन्हें एक मोबाइल पकड़ा देते हैं कि इसमें आप अपना गेम खेलो, कंप्यूटर के सामने बिठा देते हैं कि आप गेम खेलो या वीडियो गेम दे देते हैं। इससे ज़्यादा ख़राब कुछ नहीं हो सकता। ये मैंने खुद ने महसूस किया है, क्योंकि मैं भी कुछ समय पहले तक इन सब चीज़ों की आदी थी, लेकिन जब मैंने ये महसूस किया कि मैं अपना समय बच्चों को नहीं दे पा रही हूँ, तो मैंने ये निश्चित किया कि मैं इस सोशल मीडिया का उतना ही उपयोग करूँगी जितना मेरे लिए ज़रूरी है।
मैं इसकी आदी नहीं बनूँगी और मैं अपने समय को बच्चों के साथ बच्चों के साथ बिताऊँगी, अपना समय अपने परिवार को दूँगी, अपनी खुद की ग्रोथ के बारे में सोचूँगी, अपने खुद के लिए समय निकालूँगी जिसमें मैं खुद के बारे में मनन चिंतन कर सकूँ, कुछ ऐसी चीज़ें कर सकूँ जिसका प्रतिफल मुझे बहुत अच्छा मिले। सोशल मीडिया से मुझे नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा मिल रही थी, उससे मेरा टाइम बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा था और बदले में मुझे कुछ अच्छा मिलने के बजाय डिप्रेशन मिल रहा था, ख़राब चीज़ें मिल रही थी जो कि मेरी ज़िंदगी पर असर डाल रही थी। मैंने कई लोगों को देखा है जो बहुत खुश होते हैं कि मेरे बहुत सारे फॉलोअर्स हैं, हज़ारों की संख्या में मेरे दोस्त हैं, मेरे फॉलोअर्स हैं। लेकिन क्या ये दोस्त जब वास्तविक ज़िंदगी में आपके साथ कोई परेशानी आती है, कोई तकलीफ़ खड़ी होती है, तो क्या ये सारे दोस्त आपके काम आते हैं? क्या ये सारे दोस्त आपकी मदद करते हैं? असल ज़िंदगी में वही लोग काम आते हैं जो वास्तविक ज़िंदगी में आपके साथ खड़े हैं, जो आपका पड़ोसी है, जो आपके दोस्त असल ज़िंदगी में है, जो आपके फैमिली वाले हैं, वही आपकी परेशानियों में खड़े होते हैं। जो आपके पिक्चर्स पर लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, वो लोग आपकी परेशानियों में कभी आपके साथ खड़े नहीं होंगे, क्योंकि वो वर्चुअल दुनिया में आपके साथ हैं, वो वास्तविक ज़िंदगी में आपके साथ नहीं है। दोस्तों, इस आ, मीडिया का उपयोग उतना ही करें जितना कि ज़रूरी हो, इसके आदी ना बने और इस दुनिया के बाहर अपनी खुद की जो ज़िंदगी है उसको देखने की कोशिश करें। उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये वीडियो देखने के बाद आप इस बारे में ज़रूर सोचेंगे और अपना वक्त अपनी फैमिली को देंगे, अपने बच्चों को देंगे और इस addiction से बाहर निकल पाएंगे। दोस्तों, आपको मेरे वीडियो कैसे लगते हैं ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा। साथ ही मुझे ये भी बताइएगा कि आप किसी विषय पर यदि बात करना चाहते हैं तो मैं ज़रूर उस विषय पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगी। साथ ही यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो के बारे में जानकारी मिल सके। बहुत जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।